कच्चा बदाम फेम सिंगर भुबन बढ़्याकर कर सुमवार को पश्चिम बंगाल के बीर भूम में अक्सिडेंट हो गया जिसमें वो खायल हो गए हैं हाथसे के बाद उन्हें आनन फानन में हॉस्पिटल में एडमिट कराये गया भुबन के सीने में चोट लगी है बता दें कि भुबन ने हाल ही में एक कार खरीदी है हाथसा तब हुआ जब भुबन कार चलाना सीख रहे थे हाथसे के बाद कच्चा बदाम फेम सिंगर को सुपर स्पिश्यालिटी में अडमिट कराये गया है बता दें कि भुबन बढ़्याकर पश्यम बंगाल में मुंगफली बेचने का काम करते थे और मुंगफली बेचते वक्त कच्चा बदाम गाना गाते थे ये गाना सोशल मेडिया पर तेजी से वाइरल हो गया जिसके बाद भुबन बढ़्याकर मश्यूर हो गए गौर्दलब है कि भुबन बढ़्याकर ने हाल ही में एक म्यूजिक कमपनी के लिए कच्चा बदाम गाने का विडियो शूर भी किया उन्हें कई कमपनियों और टीवी शो से ओफर मिल रहे हैं उनकी जिन्दकी पूरी तरह बदल गई है भुबन बढ़्याकर के फेम का आलम ये है कि अब जब भी वो कहीं चाते हैं तो लोग उनके साथ सेलफी लिन चाते हैं भुबन के गाने कच्चा पदाम गाने पर लाखो यूजर्स रील बना चुके हैं भारत ही नहीं दुनिया के अलग-अलग हिस्सों के लोगों ने कच्चा पदाम को इतना पसंद किया कि इस गीत के जनक भुबन बढ़्याकर रातो रात स्टार बन गए ब्योर रपोर्ट आज की खबर